तो दोस्तों, आपका Filmi Cheenti चैनल पर स्वागत है और आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2018 में आई Movie Andhadhun को। फिल्म से जुड़ी सारी बातें मैं एक्सप्लेनेशन के बाद में करूंगा। इससे पहले मैं आपको सुनाता हूं इस फिल्म की कहानी। तो Movie की शुरुआत में हम एक किसान को देखते हैं जो कि एक खरगोश को मारने में लगा हुआ था, क्योंकि वो उसकी फसलें खा जाता था। वो उस पर गोली चलाता ही है कि तभी सीन यहाँ से कट होकर हमें आकाश नाम के एक लड़के को दिखाया जाता है। आकाश देख नहीं सकता, लेकिन वो पियानो बहुत ही अच्छा बजाता है। उसका सपना है बहुत ही कामयाब पियानिस्ट और गीतकार बनने का। उसका अपना कोई नहीं है सिवाय एक बिल्ली के। वो अकेले ही रहता है और अंधे होने के बाद भी उसने नॉर्मल जिंदगी जीने की आदत डाल ली है। मोहल्ले में बंडू नाम का एक बच्चा आकाश को हमेशा परेशान किया करता था कुछ ना कुछ शैतानी करके। आकाश कहता है कि आंखें ना हो तो क्या दिन क्या रात, गौर से सुनता हूँ तो मुझे दुनिया की हर आवाज में संगीत दिखाई देता है। अंधे होने की दिक्कतें तो सबको पता है, लेकिन फायदे मैं बताता हूँ। फोकस और फोकस रहने के लिए कलाकार लोग कुछ भी करते हैं। इसके बाद हम प्रमोद नाम के एक व्यक्ति को देखते हैं जो कि एक जमाने में बहुत बड़े अभिनेता थे, लेकिन समय के साथ वो एक्टिंग से रिटायर हो गए तो वो रियल एस्टेट के बिजनेस में आ गए। उनकी बीवी का नाम है सिम्मी, जो कि बहुत प्यारी बहुत अच्छी है और दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश हैं। सिम्मी प्रमोद की दूसरी बीवी थी और तीन साल ही हुए थे इनकी शादी के। पहली बीवी अब थी नहीं, पर हाँ पहली बीवी से एक बेटी हुई थी जिसका नाम दानी होता है, जो कि विदेश में रहती है। अब हम सोफी नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि अपने स्कूटर से कहीं जा रही थी कि तभी अचानक वो एक अंधे व्यक्ति को ठोक देती है। वो अंधा इंसान था आकाश, जिससे सोफी माफी मांगती है और फिर दोनों में बातचीत शुरू हो जाती है। तो सोफी को पता चलता है कि आकाश पियानो बहुत अच्छा बजाता है। सोफी के पिता का एक रेस्टोरेंट था जहां एक पियानिस्ट की जरूरत थी, तो सोफी आकाश को वहीं काम दिला देती है। सोफी के पूछने पर आकाश बताता है कि बचपन में सर पर क्रिकेट बॉल लग गई थी, जिसकी वजह से ऑप्टिक नर्व डैमेज हो गई और फिर मैं अंधा हो गया। आकाश जब घर जाता है तो हम देखते हैं कि वो अपनी आंखों से लेंस निकाल रहा है, जिसका मतलब कि वो अंधा नहीं बस अंधे होने का नाटक करता है। भले वो देख सकता है लेकिन फिर भी वो ऐसे रहता है जैसे अंधा ही हो। जैसा कि उसने कहा था कि कलाकार लोग खुद को अपनी कला के प्रति फोकस रखने के लिए कुछ भी करते हैं, तो आकाश के लिए फोकस ये था कि कुछ भी ना देखो, बस अपनी कला को समय दो। उसके लेंसेस ऐसे थे कि उसके देखने की शक्ति खत्म कर देते थे ताकि वो चाह कर भी ना देख पाए, बस आवाजों को सुने और हर आवाज में संगीत को देखे।
अब एक दिन सोफी से मिलने से पहले आकाश सोचता है कि वो आज अपने लेंस नहीं लगाएगा और ऐसे ही जाएगा। अब दोनों का मिलना जुलना, बातें करना, हंसी मजाक करते करते एक दूसरे के बीच करीबियां आना शुरू हो जाती हैं। अब एक दिन आकाश रेस्टोरेंट में पियानो बजा रहा होता है, जो कि वहां मौजूद प्रमोद को सुनकर बहुत अच्छा लगता है। आकाश उन्हें पहचान गया था कि वो तो अपने जमाने के बहुत दिग्गज कलाकार हैं, तो प्रमोद और खुश हो जाता है। बंडू को शक हो जाता है कि शायद आकाश भैया अंधे नहीं हैं बल्कि देख सकते हैं। सोफी को भी आकाश अच्छा लगने लगा था। वो बजाता अच्छा था और दिखने में भी सही था और उसके ना देख पाने की कमी से उसे कोई मतलब नहीं था। प्रमोद आकाश से कहता है कि कल एक बजे तुम मेरे घर आओ, प्राइवेट कॉन्सर्ट करना है। तो आकाश मान जाता है क्योंकि पैसे मिल रहे थे। रात में प्रमोद सिम्मी से कहता है कि कल वो बैंगलोर जा रहा है कुछ काम से और शाम को वापस आ जाएगा। कल उनकी वेडिंग एनिवर्सरी थी, तो सिम्मी कहती है कि मत जाओ, पर प्रमोद कहता है कि जरूरी काम है, जाना पड़ेगा। अब हम देखते हैं कि सोफी आकाश को उसके घर छोड़ने आती है, लेकिन इतनी बारिश हो रही थी कि वो भी आकाश के घर रुक जाती है। दोनों काफी दिनों से एक दूसरे के साथ थे, तो उनके बीच एक चिंगारी पैदा हो चुकी थी जो कि आज आग का रूप ले लेती है। और फिर दोनों अपने भीगे बदन को सुखाने के लिए एक दूसरे के ऊपर उसी आग का इस्तेमाल करते हैं। अब अगले दिन आकाश प्रमोद के घर पहुंच जाता है तो उसकी मुलाकात सिम्मी से होती है, जो कि कहती है कि वो तो घर पर नहीं है, बैंगलोर गए हैं। आकाश बताता है कि उन्होंने ही मुझे बुलाया था प्राइवेट कॉन्सर्ट के लिए क्योंकि आपकी वेडिंग एनिवर्सरी है। इतने में सामने वाले फ्लैट में रहने वाली आंटी निकल आती हैं, तो सिम्मी आकाश को अंदर बुला लेती है। सिम्मी प्रमोद से फोन पे बात करके आकाश को बताती है कि वो दस मिनट में आ रहे हैं। सिम्मी उससे कंफर्म करती है कि वो पूरी तरह अंधा है या थोड़ा बहुत देख सकता है, तो आकाश उन्हें भी वही बताता है जो सोफी को बताया था। आकाश पियानो बजाना शुरू ही करता है कि तभी वो देखता है कि सामने एक आदमी की लाश पड़ी हुई है। आकाश की सांसें अटक जाती हैं, पर सिम्मी को महसूस होने नहीं देता और सांस वापस लाने के लिए वो बाथरूम जाने को कहता है। वो बाथरूम जाता है तो उसकी सांसें उस वक्त के लिए गायब ही हो जाती हैं, ये देख के कि एक आदमी वहां बंदूक लिए खड़ा है। आकाश एकदम नॉर्मल रहकर बाथरूम यूज करके जब बाहर आता है तो उसे देखने मिलता है कि वो लाश प्रमोद की है, लेकिन आकाश तब भी कोई रिएक्शन दिए बिना एकदम शांत रहता है क्योंकि वो अंधा था। हमें दिखाया जाता है कि प्रमोद ने बैंगलोर जाने वाली बात झूठ बोली थी। दरअसल उसका सिम्मी को सरप्राइज देने का प्लान था, पर घर आकर उसे ही सरप्राइज मिल जाता है ये देख के कि उसका प्यार सिम्मी किसी और के बाहों में है। आकाश अपना पियानो बजाने में लग जाता है और देख रहा होता है कि दोनों ने खून साफ करके प्रमोद की लाश को एक सूटकेस में डाल दिया है। सिम्मी प्रमोद के हाथ से उसकी घड़ी और अंगूठी उतार लेती है। प्रमोद अक्सर ऐसे ही अपनी आवाज रिकॉर्ड किया करता था, तो सिम्मी स्पीकर में उसी की आवाज चला देती है आकाश को जताने के लिए कि प्रमोद घर आया और फिर से कहीं चला गया। इसी बीच वो आदमी सूटकेस लेके निकल जाता है। आकाश को सब दिख रहा था कि कैसे उसे बेवकूफ बनाया जा रहा है, पर वो कुछ बोल नहीं सकता था, वरना वो भी सूटकेस में पैक हो जाता। हमें देखने मिलता है कि सिम्मी रो रही है, मतलब उसे दुख भी था प्रमोद के मरने का। सिम्मी कहती है कि प्रमोद लेट आएंगे, तुम आज चले जाओ। आकाश सीधा पुलिस स्टेशन जाता है कंप्लेन लिखवाने, लेकिन तभी उसके सामने वो आदमी आ जाता है जो वहां मौजूद था। पता चलता है कि वो पुलिस इंस्पेक्टर है जिसका नाम है मनोहर। उसको देख आकाश कहता है कि मेरी बिल्ली खो गई है, उसी की कंप्लेन लिखाने आया था। पर मनोहर को उस पर शक हो गया था, तो वो उसके साथ उसके घर जाता है अपने शक को दूर करने। वो आकाश के ऊपर हर तरह का टेस्ट करता है, ये देखना कि क्या वो वाकई में अंधा है या नहीं। तो आकाश बिल्कुल वैसे ही रिएक्ट करता है जैसे एक अंधे इंसान को करना चाहिए। अब अगले दिन पुलिस को प्रमोद की लाश मिल जाती है और हर जगह खबर फैल जाती है उसकी मौत की। सिम्मी ने बयान दिया कि उनके पति जमीन का सौदा करने एक करोड़ रुपए कैश लेकर निकले थे, लेकिन उसके बाद वो वापस नहीं लौटे। ये केस मनोहर ही हैंडल कर रहा था और सिम्मी और बाकी सबके मुताबिक आकाश ही था जिसने आखिरी बार प्रमोद को देखा था उसके घर में। सिम्मी ने तो सिर्फ स्पीकर पर उसकी आवाज चलाई थी, पर यह बात आकाश नहीं बोल सकता था क्योंकि वो तो अंधा है। अगर अभी वो ये बोल देता कि वो अंधा नहीं है तो पहले तो उससे ही सवाल पूछे जाते कि उसने नाटक क्यों करा, और फिर क्या पता सारा इल्जाम उसी पर डाल दिया जाता। तो इस वजह से वो वही बताता है जितना उसने अंधे होकर सुना और जाना। प्रमोद की पड़ोसी आंटी एक जूनियर पुलिस ऑफिसर को बताती हैं कि पहले वो तीसरा आदमी आया, फिर उसके बाद प्रमोद आया और तब तीसरा आदमी घर पर ही था और फिर उसके बाद वो पियानो वाला आया। पुलिस वाला इस चीज की पुष्टि करने के लिए सिम्मी से पूछता है तो सिम्मी कहती है कि वो पिछले हफ्ते की बात कर रही होंगी, अभी की नहीं। मनोहर की भी शादी हो रखी थी, लेकिन फिर भी उसने सिम्मी के साथ चक्कर चलाया। जूनियर ऑफिसर मनोहर को बताता है कि वो आंटी कह रही थी कि उन्होंने तीसरे आदमी को भी देखा था। ये भी कहा कि अगर वो उसे देखेंगी तो पहचान जाएंगी। ये सुनकर मनोहर टेंशन में आ जाता है कि अगर ऐसा हुआ तो उसका सब कुछ खत्म हो जाएगा। इसी बीच दानी और आकाश के बीच दोस्ती हो गई थी और दानी ने रिक्वेस्ट करी थी कि आकाश उसे पियानो सिखाए, तो आकाश उसके घर जाता है। वो लिफ्ट से ऊपर पहुंचा ही था कि तभी वो देखता है कि सिम्मी ने उस आंटी को बालकनी से उठा के नीचे फेंक दिया। एक खून तो पहले ही देखा और ऊपर से फिर ये। अब वो करे तो करे क्या, गलत टाइम पे गलत जगह पहुंच जाता है। वो बस अंधे होने का ही नाटक कर सकता था कि मैंने तो भैया कुछ नहीं देखा। बंडू आकाश पर जासूसी कर रहा था तो वो मोबाइल पर उसकी वीडियो रिकॉर्ड कर लेता है जब वो नॉर्मल होकर काम कर रहा था। तभी वहां सिम्मी आती है प्रमोद के अस्थि विसर्जन का प्रसाद लेके। आकाश प्रसाद खा लेता है और फिर कॉफी बनाने चला जाता है। सिम्मी उसके ही सामने उसकी कॉफी में जहर मिला देती है, पर आकाश तो कुछ बोल नहीं सकता। वो बहाने से कॉफी गिरा देता है तो सिम्मी अचानक उस पर बंदूक तान देती है क्योंकि उसे पूरा यकीन हो जाता है कि वो अंधा तो बिल्कुल नहीं है। पता चलता है कि बंदूक नकली थी, लेकिन आकाश सच में डर गया था जिसकी वजह से उसका खुलासा हो गया। आकाश कहता है कि मुझे इस लफड़े में पड़ना ही नहीं है, आपने मुझे घर में घुसने ही क्यों दिया था? सिम्मी कहती है कि मैंने अंधा समझकर आने दिया और वो आंटी भी सब सुन रही थी तो उनको भी मारना पड़ गया ना, और ये तुम अंधे होने का नाटक क्यों कर रहे हो? आकाश कहता है कि संगीतकार होने के नाते मुझे लगता है कि मैं जब नहीं देख पाता अंदर से म्यूजिक और अच्छा आता है, इसके बारे में और कोई नहीं जानता, आपको मुझसे कभी कोई दिक्कत नहीं होगी, मैं किसी को नहीं बताऊंगा, मैं कंपटीशन के लिए लंदन जा रहा हूँ, फिर कभी वापस नहीं आऊंगा। बोलते बोलते आकाश बेहोश होने लगता है और उसे समझ आता है कि प्रसाद में कुछ मिला हुआ था। अब हम देखते हैं कि सोफी आकाश के घर आती है तो वहां उसे बंडू मिलता है जो कि उसे वही वीडियो दिखा देता है जिसमें साफ दिख रहा था कि आकाश अंधा नहीं है। सोफी गुस्से में घर जाती है तो घर का दरवाजा सिम्मी खोलती है, वो भी इस अवस्था में जैसे लगे कि वो आकाश के साथ कुछ कर रही थी। आकाश बिस्तर पर बिना कपड़ों के लेटा हुआ था और उसे बिल्कुल होश नहीं था, तो सोफी को यही लगता है कि इन दोनों का चक्कर चल रहा है। सोफी समझदारी दिखाते हुए कहती है कि ये अंधा नहीं है, सब देख सकता है, आपको बेवकूफ बना रहा है। पर उसे क्या ही मालूम था कि बेवकूफ तो वो बन रही है। आकाश की जब नींद खुलती है तो पाता है कि उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। उसे समझ आता है कि सिम्मी ने उसकी आंखों में कुछ डालकर उसे सच में अंधा कर दिया है। आकाश सिम्मी से कहता है कि मेरी आंखें ठीक कराओ नहीं तो मैं सबको सच बता दूंगा। तो सिम्मी कहती है कि जाओ बता दो, कह दो जाके कि सिम्मी ने प्रमोद को मार डाला और फिर अंधे को अंधा कर दिया। जाते जाते वो कहती है कलाकार हो ना, अब कला पे ही ध्यान दो। सिम्मी बंदू के फोन से वो वीडियो डिलीट कर देती है ताकि किसी को कभी पता न चले कि वो देख सकता था। आकाश सोफी को फोन करता है पर सोफी को जो नजारा दिखा था उसके बाद से वो उससे बात नहीं करना चाहती थी। मनोहर सिम्मी से कहता है कि अंधा देख नहीं सकता लेकिन बोल तो सकता है ना, मीडिया में कुछ बताया तो दिक्कत हो जाएगी, इससे अच्छा तो मार ही देती ना। सिम्मी गुस्साते हुए कहती है कि मैं कोई सीरियल किलर हूँ क्या जो सबको मारती फिरूं? उस दिन घर में बंदूक नहीं लाते तो प्रमोद मरता नहीं और शायद समझाने पर माफ भी कर देता, लेकिन तुम्हारे चक्कर में सब गड़बड़ हो गई। अब मनोहर जाता है आकाश को मारने, लेकिन आकाश वहां से कैसे भी भाग निकलता है। अगली सुबह आकाश खुद को अस्पताल में पाता है। उसका इलाज कर रहे डॉक्टर स्वामी बताते हैं कि ये ऑटो ड्राइवर मुरली और लॉटरी बेचने वाली औरत सक्कू को तुम बेहोश पड़े मिले तो वो तुम्हें यहाँ ले आए। आकाश के पूछने पर डॉक्टर साहब बताते हैं कि तुम्हारी आंखों का कॉर्निया डैमेज हो गया है, जो कि शायद कॉर्निया ट्रांसप्लांट से ठीक हो सकता है। आकाश मुरली और सक्कू दोनों से पहले कभी मिल चुका था तो वो उनका हुलिया अच्छे से जानता था। यहाँ हमें पता चलता है कि ये दोनों भले इंसान नहीं हैं, बल्कि उसे डॉक्टर स्वामी के पास उठाकर इसलिए लाए ताकि उसकी किडनी निकाल के पैसे कमा सकें। तीनों मिलकर आकाश का ऑपरेशन करने जा रहे होते हैं बॉडी स्कैन के बहाने से, लेकिन आकाश को पता चल जाता है तो वो चिल्लाने लगता है कि मेरे साथ कुछ मत करो, मैं तुम्हें एक करोड़ रुपए दूंगा, तुम्हारे हाथ में बने शंकर भगवान के टैटू की कसम। डॉक्टर उसे बेहोशी का इंजेक्शन लगा देते हैं कि तभी सक्कू बोलती है कि इसको कैसे पता कि मेरे हाथ में शंकर भगवान का टैटू है। होश आने पर वो देखता है कि उसका ऑपरेशन नहीं हुआ है, वो सही सलामत है क्योंकि उसने एक करोड़ की बात की थी।
आकाश उन दोनों को उनका हुलिया बताता है और ये भी बताता है कि मुरली के ऑटो के पीछे ऐश्वर्या राय का फोटो लगा है। ये सब उसने इसलिए बताया ताकि वो लोग उस पर विश्वास कर सकें। अब एक करोड़ कहाँ से आने हैं, आकाश इसका भी प्लान बताता है। अगले दिन आकाश सिम्मी के घर जाता है दानी से मिलने और फिर सिम्मी से कहता है कि मुझे घर छोड़ाओ। आकाश मुरली और सक्कू की मदद लेकर सिम्मी को किडनैप कर लेता है। इसके बाद आकाश मनोहर की बीवी रासिका को फोन करके बता देता है कि आपके पति का सिम्मी से चक्कर चल रहा है और उसने प्रमोद से एक करोड़ लेने के लिए उसका खून कर दिया। वो एक करोड़ मुझे चाहिए, वरना मैं ये सारी जानकारी मीडिया में बता दूंगा। रासिका मनोहर का खून करने पर उतारू हो जाती है कि मेरे होते हुए तुम कहीं और गुल खिला रहे थे। तभी खबर आती है कि प्रमोद की पत्नी सिम्मी ने खुद की जान ले ली है, उसकी गाड़ी नदी में डूबी मिली। मनोहर रासिका से कहता है कि मैं उसके बहकावे में आ गया था, मैं उससे प्यार नहीं करता, मेरा प्यार तो सिर्फ तुम हो। आकाश सिम्मी से कहता है कि अब तो तुम दुनिया वालों के लिए मर चुकी हो। डॉक्टर उसका ब्लड सैंपल लेता है आकाश के सैंपल के साथ मैच कराने के लिए। अगर मैच हो गया तो फिर कॉर्निया ट्रांसप्लांट होगा। सिम्मी कहती है कि कोई भी एक करोड़ नहीं है। उस दिन प्रमोद सरप्राइज देने आया और उसके हाथ मनोहर की बंदूक लग गई और उसने हमें साथ में भी देख लिया। गलती से गोली चल गई और वो मर गया। हमने उसको नहीं मारा, बल्कि वो एक एक्सीडेंट था। पड़ोसन आंटी को मुझे मारना पड़ा, नहीं तो अगर वो मनोहर को पहचान लेती तो सब खत्म हो जाता। आकाश ये सब बातें रिकॉर्ड कर लेता है और कहता है कि अगर अब मुझे एक करोड़ नहीं दिए तो ये रिकॉर्डिंग हर जगह जाएगी, पुलिस, मीडिया, दानी, सब जगह। सक्कू रसिका को कहती है कि एक करोड़ लेकर अपने पति को भेजो। रसिका मनोहर को बंदूक पकड़ाते हुए कहती है कि ये जो तुमने रायता फैलाया है ना, अब तुम ही साफ करो। हम देखते हैं कि सक्कू और मुरली आकाश को व्हील चेयर से बांध देते हैं, मतलब उनका प्लान था पूरे पैसे हथियाने का। मनोहर मुरली की बताई जगह पर पैसे रख देता है, लेकिन उसके आते ही वो उसे गोली मार देता है जो कि उसके गले में जा लगती है। मनोहर लिफ्ट से नीचे जा रहा होता है जहां सक्कू थी, लेकिन सक्कू लिफ्ट बंद कर देती है और फिर मुरली और पैसा लेकर भागती है अस्पताल की ओर। आकाश जहां था वहां सिम्मी भी बंधी पड़ी थी, तो आकाश सिम्मी की मदद से रस्सी खुलवा लेता है और वो सिम्मी की पट्टी खोल देता है ताकि वो देख के बता सके कि यहाँ से निकलने का रास्ता कहाँ है। सिम्मी सही रास्ता ना बताते हुए खुद की रस्सी खोलकर आकाश को मारना शुरू कर देती है। तभी वहाँ डॉक्टर आ जाते हैं और फिर दोनों मिलकर सिम्मी को बेहोश कर देते हैं। उधर मुरली की मौत हो जाती है तो सक्कू कहती है कि उसे बचाओ, मेरे पास बहुत पैसा है। पता चलता है कि सारे पैसे नकली थे और उसका बहुत बुरी तरह कट चुका है। डॉक्टर साहब सिम्मी को कार की डिग्गी में डालते हैं और आकाश को बताते हैं कि वो हमारे लिए खजाना है, खजाना।
एक शेख की बेटी को लिवर ट्रांसप्लांट की जरूरत है, लेकिन उसका blood group B R H negative लाखों में एक का होता है। मैंने ऐसे ही सिम्मी का ब्लड सैंपल एग्जामिन किया तो पता चला कि सिम्मी का भी ब्लड ग्रुप सेम है। अब शेख हमें देगा एक मिलियन डॉलर, जिसमें से मैं तुम्हें एक करोड़ रुपए दूंगा क्योंकि तुमने मेरी जान बचाई, और अगर उसका कॉर्निया तुम्हारे से मैच हो गया तो तुम्हें आंखें भी मिल जाएंगी। हमें देखने मिलता है कि गाड़ी चलती जा रही है, चलती जा रही है, आगे बढ़ती जा रही है। अब कहानी यहाँ से दो साल आगे बढ़ती है, जहाँ हम देखते हैं कि सोफी यूरोप में है। तभी उसे आकाश एक रेस्टोरेंट में पियानो बजाता गाना गाता दिखाई पड़ता है, तो वो अचंभे में पड़ जाती है कि ये यहाँ कैसे। आकाश सोफी को पूरी कहानी बताता है जो जो उसके साथ हुआ। आकाश बताता है कि मैंने डॉक्टर से कहा कि उसे छोड़ दो, तो डॉक्टर ने कहा कि उसने इतने लोगों का खून किया है तो उसे सजाए मौत ही मिलनी है, तो इससे अच्छा वो हमारे ही काम आ जाए। डिग्गी से काफी आवाज आ रही होती है, तो डॉक्टर देखने जाता है कि तभी सिम्मी उसका गला काट देती है और चुपचाप आके गाड़ी चलाने लगती है। आकाश को लगता है कि डॉक्टर ही है, तो वो यही कहे जा रहा होता है कि उसको छोड़ दो और मुझे भी। सिम्मी उस पे दया खा के उसे गाड़ी से उतार देती है। सिम्मी को लगता है कि कहीं ये आगे चलकर मेरे रास्ते का कांटा ना बन जाए, तो वो उसे गाड़ी से कुचलने का सोचती है। आकाश उसकी गाड़ी के सामने था, लेकिन तभी न जाने कहां से एक खरगोश उछलकर गाड़ी के सामने आ जाता है, जिससे कि गाड़ी का बैलेंस बिगड़ता है और तीन चार बार गोते खाते गाड़ी ब्लास्ट हो जाती है और सिम्मी का वहीं अंत हो जाता है। जो हमें शुरुआत में खरगोश वाला सीन दिखाया गया था वो यही सीन था। आकाश सोफी को बताता है कि थोड़ी देर बाद एक बस आई और फिर मैं मुंबई चला गया, फिर एक दोस्त की मदद से लंदन पहुंच गया। सोफी कहती है कि उस औरत ने इतने सारे लोगों की जिंदगी बर्बाद कर दी, तुम्हें डॉक्टर की बात मान लेनी चाहिए थी, सिम्मी की आंखें ले लेनी चाहिए थी। आकाश बिना कुछ कहे वहां से चला जाता है। उसके सामने कैन पड़ा था तो वो अपने डंडे से उसे किनारे कर देता है उसके ऊपर पैर रखने से पहले, और फिर मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों सबसे पहले हम एंडिंग की ही बात कर लेते हैं कि क्या वाकई में आकाश अंधा है या देख सकता है। बात यह है कि डॉक्टर साहब ने कभी गाड़ी रोकी ही नहीं और ना ही सिम्मी ने उसे मारा। आकाश ने सोफी को लास्ट वाली कहानी जो बताई वो झूठी कहानी थी। आकाश डॉक्टर की बात मान गया था, उसने पैसे लिए और सिम्मी की आंखें भी ली और वो फिर अपने गुनाहों को पीछे छोड़ लंदन चला आया। जब हमें पहले दिखाया गया कि आकाश डॉक्टर के साथ जा रहा है तो गाड़ी इस वाले पेड़ को क्रॉस कर चुकी थी, लेकिन उसने जब सोफी को कहानी सुनाई तो गाड़ी पेड़ के पास रुकी। मतलब साफ है कि सोफी को जो बताया वो सब झूठ था।
आकाश का कोई दोस्त या रिश्तेदार नहीं था, तो उसने ये भी झूठ बोला कि वो अपने फ्रेंड की मदद से लंदन पहुंचा। कहानी सुनकर सोफी भी आखिर में कह ही देती है कि तुम सिम्मी की आंखें ले लेते तो अच्छा होता। तो जब सोफी गलत को सही मानने को तैयार है तो जाहिर सी बात है कि आकाश भी तैयार हो ही गया होगा और अभी उसके पास सिम्मी की आंखें हैं। अब भी अंधे होने का नाटक करने की वजह वही हो सकती है जो पहले थी, यानी कि फोकस। पर हाँ, ये भी हो सकता है कि उसे अपने गुनाह देखे नहीं जाते, इसीलिए वो अब अंधा बन के घूमता है। हमें साफ देखने मिलता है कि उसका जो डंडा था उसमें एक खरगोश बना है, तो ये देख के भी समझ आता है कि उसने जो भी कहानी बताई वो सब बनावटी थी। न कोई खरगोश कूदा, न गाड़ी का बैलेंस बिगड़ा, न ही ब्लास्ट होने से सिम्मी मरी। हुआ सब वैसा ही जैसा डॉक्टर ने प्लान किया था। डॉक्टर ने उसे दो ऑप्शन दिए थे, या तो जो उसका प्लान है वो मान लो या जाओ वही अंधों वाली जिंदगी जी के अपना गाना गाओ। तो आकाश ने डॉक्टर के प्लान को चुना।
तो अभी मैं एडिटिंग कर रहा था और एक चीज़ नोटिस करी कि खरगोश की जो आंखें हैं उसको देख के ऐसा लग रहा है कि वो भी अंधा है। मतलब कि आकाश ने जो सोफी को कहानी सुनाई उसमें खरगोश को अंधा दिखाया अपने जैसा। जैसा कि आप क्लियरली इस फोटो में देख पा रहे होंगे कि खरगोश की आंखें थोड़ा अलग हैं नॉर्मल से, तो शायद वो अंधा है। इसी वजह से जब किसान ने उस पर गोली चलाई तो खरगोश मतलब ज़मीन की ओर चलने के बजाय गाड़ी के ऊपर कूद गया, क्योंकि उसे दिखता ही नहीं तो वो तो कहीं भी जा सकता है ना। तो यही वजह थी। तो इसको थोड़ा सा अच्छा दिखाया गया है, मतलब अच्छा लगा देख के। ये छोटी सी जो डिटेल थी वो देख के अच्छी लगी।
यहाँ पर वैसे एक और थ्योरी है। मुरली जब मरा तो डॉक्टर ने आंटी से कहा कि आप चाहें तो उनके ऑर्गन्स डोनेट कर सकते हैं। तो क्या पता वाकई में सब कुछ वैसा ही हुआ हो जैसा आकाश ने बताया। फिर उसने मुरली की आंखें ले ली और फिर लंदन चला गया। पर खरगोश जो उसकी लाठी पर बना था वो इस थ्योरी को नकार देता है, क्योंकि अगर खरगोश सच में था तो आकाश को कैसे पता, वो तो अंधा था ना। आकाश सही होकर भी सही नहीं था। वो अंधे होने का नाटक करता था ताकि दुनिया उससे सिंपैथी जताए और उस तरह से बर्ताव ना करे जैसे कोई नॉर्मल इंसान के साथ करता है। उस पर हर कोई थोड़ी दया दिखाए और एक अंधे इंसान के ऊपर दुनिया थोड़ा रहम भी खाती है। लेकिन फिर भी वो ऐसी मुसीबत में पड़ जाता है जहां उसे पड़ना नहीं था और सच में वो अपनी आंखें खो बैठता है। फिर आखिर में उसे कोई मतलब नहीं था कि सिम्मी जिंदा रहे या मरे, उसे उसकी आंखें मिल रही थी और पैसा भी, तो वो भी मतलबी ही निकला। हालांकि हमें उतना बुरा नहीं लगता उसके मतलबी होने से, क्योंकि जिससे मतलब निकालना था वो सिम्मी थी और सिम्मी कोई बहुत अच्छी इंसान नहीं थी। सिम्मी एक्ट्रेस बनना चाहती थी, इसलिए उसने अपने से बड़े उम्र के आदमी से शादी करी। प्रमोद के इंडस्ट्री में कॉन्टैक्ट्स थे तो सिम्मी ने बस अपने फायदे के लिए शादी की, बाकी के अपने सुख वो मनोहर से पूरे कर रही थी। उसे बस अपने से मतलब था। अपने आप को बचाने के लिए आंटी को मारा और एक अंधे आदमी को भी मारने जा रही थी। उसने तो डॉक्टर को भी मारने की कोशिश की थी, लेकिन समय पर उसे बेहोश कर दिया। वो किसी को भी मारने से पहले एक बार भी नहीं सोचती थी, बस जो भी उसके रास्ते में आता उसे मारने के लिए टूट पड़ती। अब पूरी तरह से हमें यह भी नहीं पता कि प्रमोद मरा कैसे। सिम्मी ने बताया कि गलती से गोली चली थी, लेकिन क्या वाकई में गलती से गोली चली या फिर उसने ही मारा, नहीं पता। और उसे प्रमोद के मरने का दुख भी नहीं था। दुख था उसे इस बात का कि अब उसका क्या होगा, वो क्या करेगी। सबको पता है कि सिम्मी ने खुद की जान ले ली है और ये भी खबर थी कि वो पियानिस्ट आकाश के साथ घर से निकली तो पुलिस आकाश को तलाश रही है। तो आकाश फिर लंदन पहुंचा कैसे, क्योंकि हर तरफ तो पुलिस रही होगी। हम ये मान सकते हैं कि उसे जो एक करोड़ रुपए मिले होंगे उसमें से थोड़ा घूस वूस खिलाकर और झूठ बोलकर वहां से निकल गया। डॉक्टर ने बताया था कि शेख का प्राइवेट प्लेन एयरपोर्ट पर हमारा इंतजार कर रहा है, तो हो सकता है कि उनकी मदद से वो बाहर निकल गया। मनोहर लिफ्ट में ही फंस गया था और लिफ्ट खोलने के लिए उसने गोली चलाई, पर गोली टकराकर उसे ही लग गई। किसी को नहीं पता कि वो कहाँ है, तो शायद ज्यादा खून बहने की वजह से उसकी वहीं पर मौत हो गई होगी। फिल्म में एक कोट है, what is life, it depends on liver. ये कोट मॉडिफाइड वर्जन है विलियम जेम्स द्वारा बोले गए quote is life worth living, it depends upon the liver. Liver का यहाँ पे दो मतलब है, एक तो शरीर का अंग और दूसरा वो जो जीता है। सब लीवर पे डिपेंड करता है, मतलब एक लीवर से एक को नई जिंदगी मिल रही थी। और फिर पैसे से डॉक्टर अमीर भी हो गया और आकाश को सिम्मी की आंखें मिल गईं। मतलब जिसे जीना था वो जी गया और लीवर जिसे चाहिए था उसे लीवर मिल गया। सोफी के सामने आकाश बुरा बन चुका था, इसलिए उसने आखिर में ऐसी कहानी बताई जिससे कि वो उसके सामने मासूम बेचारा और अच्छा बन गया। वो किसी के सामने बुरा नहीं दिखना चाहता था, न उसके ना हमारे। वो कैन वाला सीन अगर ना होता तो हमें कभी पता नहीं चल पाता कि वो सच में अंधा नहीं है, बल्कि बहुत बड़ा खेल खेल गया है। ये मूवी एक French short film the piano tuner से इंस्पायर्ड होकर बनाई गई है। शॉर्ट फिल्म सिर्फ तेरह मिनट की है, तो उस छोटी सी कहानी से इतनी बेहतरीन एक बड़ी फिल्म बना डालने के लिए फिल्म के राइटर श्रीराम राघवन की तारीफ तो बनती है। इस फिल्म के बहुत सारे रीमेक्स बन चुके हैं जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। अब एक्टिंग की बात करें तो आयुष्मान खुराना, राधिका आप्टे, तब्बू तीनों की ही एक्टिंग एकदम टॉप नॉच देखने को मिली। सबका काम बढ़िया है और सबने अपना बेस्ट दिया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको सब समझ आ गया होगा। अगर नहीं आया या कोई भी सवाल हो तो कमेंट करिए, मैं आपका रिप्लाई जरूर दूंगा। ऐसे ही अच्छी मूवीज की एक्सप्लेनेशन देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नया वीडियो आते ही आप तक खबर पहुंच जाए। आपको मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा ये आप वीडियो को लाइक या डिसलाइक करके या फिर कमेंट करके भी बता सकते हैं। बाकी मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और नमस्ते।